अगर श्रीशा एक ना यार वो कंपोजर ने री रेकॉर्डिंग के लिए बुलाए थोड़ा लिरिक्स में चेंज है अगर आतातर्मी डेट वर आली है और थोड़ा थोड़ा बोलके तीन बार तो लिरिक्स चेंज करवा है तुम लोगों ने काई नाटक चाल हुए आजगर मियां अरे क्या बोलू मैं देर गंटे से मैं बैठा इधर कूँ पॉट्टी आइज नहीं तुम तो अपने को जानते ना मियां हां मोले में मौट डाल गया है हमें अच्छा आठीक है ओके रंडी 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 हां ची मुझे तो बोलने में भी शर्म आ रही है मैडम मैडम वो गाली नहीं होते हैं वो हमारे यह पे घथरावादी नुसका मतलब होता कम लेट्सी देखते हैं वैसा और वो मौट डालने का कुछ बोल रहे थे मैडम मैं आपको बोला ना वो हमारे यहां का टोन है जैसे आपका होता ना यहां पे राप्चिक जकास वैसा मैं तो किसी पॉट्टी से मिलने आया है यहां पे पॉट्टी पॉट्टी मतलब लड़की किसी पॉट्टी से मिलने हाई है मैं डेट पे स्रीजा ना में उनका अजीत पॉट्टी मैं वो पॉट्टी आय में स्रीजा डेट अच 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 आपे स्रीजा मैं कहता आखों की देखी तो कहता का अगज की लेखी तेरा मेरा मन वा एक कैसे हो मेरे कब से बैठ हमा इधर को आपने इतनी बाता सुना दी मैं अपने इतनी बाता सुना दी मेरे को तो लगा मेरा फाइल लटक के आज फाइल लटक मतलब ऐसा दिल भार को आना मैं वैसे मैं भी बहुत देर से यहां पर बैठे है देखो स्रीजा जी आप चाहिए कितना भी बेटा कर रही हूं लेकिन आप से पहले तो मैं ही आया इतने कॉंफिडेंस से कैसे कह सकते हो तुमारे मुंबए के लोगा ग्याराव इसे पहले उठेच नहीं है सुझे अरे देवा लगता है मुझे खुद का रेकॉर्डिंग स्टूडियो ही खुलना पड़ेगा तुम सिंगर हो तो प्रॉब्लम क्या है मुंबाई में पैसे पेड़ पे नहीं होते ना तो लोन लेलो इतना असान थोड़ी नहीं देखो अब लोन मिलेगा या नहीं मिलेगा वो तो क्रेड़ स्कोर पर टिपेंड करता है तो एक सकिन आप ये पैसाबजार.com पर अपना क्रेड़ स्कोर चेक कर सकती हो वो भी फ्री में और तुमारी प्रोफाइल के बेसिस पे सिक्स्टी प्लस लोन ओफर्स है इसके अंदर तो तुम्हें बेस दिखाएंगे वो भी बेस इंटरस्ट रेट के साथ अर फ्रे इतना सारा पेपर वर्क अर एकदम कम डोकुमेंटेशन पर हो जाएगा वहाँ यार इमीडिटली चेक आओट पैसाबजार.com यहाँ शायद मेरा स्टूडियो खुलने का सपना पुरा हो जाएगा और वह कहते है न यह शेयर है सपनों का तुम्हें मुंबाई पसंदारी है अरे क्या बता हूँ मैं एक अफता हो गया मुझे यह कि यह कभी बंटा है बमा है यही सुन रहा हूँ और ओटोवाला से पूछने से पहले नहीं जाएगा बोल देता ना यहां के लोगा समझ आ रहे ना उनकी बातां बातां जैसे कि तुम जो बातां बोल रहे हो मॉट डाल दूँगा फाइल लटका दूँगा पॉटी यह सब समझ में आ रहे है एक मिनिर एक मिनिर ना और तुम लोगा वो जो बोलता हो फाडू, जकास, भाई, कल्टी-पेटी, बच्ची वो गया और दस हाजार के रहे हैं एक लाग दिपोजट कून मांगता अध तो तब हुई जब फुटपा दिखा के मुझ से अड़बंसा मांग रहा देख तो दो मौसम है तुम्हारे बास ये बरसात और रूमस, बस रहीना को कुछ दो मौसम? Now this is getting personal Hyderabad लटका है दो स्टेट के बीच में दो नाओं पे सवारो तुम लो ना तल्यात ना मार्यात तल्यात? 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 गाटका Oh, hello मेर अपना गाटा मिल इस्टेट मिल चुका है तलंगाना रामोजी फिल्म सिटी सुनाओगा ना सबसे बिग्स फिल्म सिटी इन इंडिया वही है तबिग्स फिल्म इंड़्म इंडिया यही है तभी तुम लोगा रिमेका बना लेता है मैं, कुछ उर्जिनालिटी तो होगी है ना, obviously खाओ गली कभी शाना वहाँ पे उंग्लिया चाटते रह जाओगे उंग्लिया चाटने से याद आया कभी हैदराबादी बिर्याने काई जिज दिन खाना परिशान हो जाना क्यों, इतना बुरा टेस्ट है अरे, परिशान हो जाना मतलब एकदम जाकास, वह वाला बिर्यानी और चार मिनार छोड़के कुछ है तुम्हारे पास यहाँ पे वराइटी तो है जैसे कि पाओ तुम लोगा हर जगाँ पे पाओ जू डाल देते वडा पाओ, समोसा पाओ भाजी पाओ, चकली पाओ तुम लोगा का यह ब्रेकफास लंच डिनर सब में पाओ यह क्या एक बात बताओ इंजिनियरिंग छोड़के यहाँ पे क्या गर जो? हलो, मैं इंजिनियर नको हाइदराबाद तो साइबराबाद बन गया है अरे तो इसका मतलब यह थोड़की हर आदमी यह इंजिनियरी होगा एक्जाक्ली मार पॉइंट यहाँ पे हर आदमी दिन भर वडापाउ नहीं खाता दिन का पहला वडापाउ है तुम्हारे लिए मंगया था इसके माह के किरकरी यह तो किर्राग है मतलब मस्ता हो क्या ना? पहली बार मैंने खाया ना तो मेरे इंप्रेशन पूरा ही बेंगन था तो बेंगन क्यों खाया? फर्स्ट इंप्रेशन भी मुंबाई को जज कर लिया थोड़ा टाइम तो दो वो तुम लोग क्या बोलते हो? हलू हलू मुंबाई से प्यार हो जाएगा वैसे फर्स्ट इंप्रेशन तो अपना भी बहुत खराबता तो इसका मतलब हमारा भी वैसे हर वड़ा पाव बुरा नहीं होता साइबराबाद छोड़के यहां पर क्या कर रहो? मैं लिरिक राइटर हूँ सुना है यहां सपने बूरे होते हैं तो इसलिए अरे वाँ एक बात पर तो अग्री हो गए इस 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 अपर द्रीम्स हाँ क्या लिखाया कुछ सुनाओ यहां पर अभी तुम आठेस्ट हो चलो सुना ठीक ठीक इसमें आओ कुछ कहानी लिखे कुछ तेरी कुछ मेरी जबानी लिखे साहिल और समंदर की रवानी लिखे कुछ कहानी लिखे वो शाम की चाहत ने मेरी आखों में कुछ पानी लिखे अंग्राईयों के साथ सुभा ने तुझे पाने की एक निशानी लिखे आओ, कुछ कहानी लिखे मैं पालूं तुझे सच्टे में तू पाले मुझे सदके में तेरी मेरी जवानी को पुरानी लिखे हाँ बैठ एक कहानी लिखें तुम गाऊ ना अरे प्रीज हाँ मेरी जवानी को पुरानी लिखे बैठेक कहानी लिखे बैठेक कहानी लिखे रेलार, तुम तो किरागा दियो है सची कमाल तुम तुम अब तुम अब देनी है रिस्ट ना सिंगर अना सेंब बोत अब अब स्ट्रॉड अब सुद्ध करें स्ट्रॉड मत बोलो यार क्यों श्ट्रॉड ही तो है अब अब आप्मिया जो करने आता उसे छोड़के वो सब कुष करता ताकि वो वो कर सेके जो वो करने हैं आया था सही तो है लेकिन स्ट्रागल वोर्ड बहुत डिप्रेसिंग है लर्निंग बोलते हैं मैं एक लर्निंग सिंगर हूँ तुम एक लर्निंग लिरिसिस्ट हो तो एक लिरिसिस्ट और एक सिंगर ओन लर्निंग बोलते हैं लर्निंग बोलते हैं तो हम इस बात पर क्यों लड़ रहे हैं कि हम कहां से आये हैं बिल्कुल जब हमें जाना एक ही मंजिल पर हैं तो चले किदर कू मुंबाई मैं आने की बात कनेक्शन बनाना ज़रूरी है सुना है na तुम मैं हाँ सुने है तो चालो कनेक्शन बनाते हैं तो कहता का अगज की लेखी तेरा मेरा मन वा एक कैसे हो एरे तुम तुम दनाना दल्डूम दनाना तुम तुम दनाना दल्डूम दनाना अरे पर किता दूर है? बास आदा गंटा तुम लोग ऐसे दिस्टंस पूछ हो तो तुम ताइम क्यो बता देते हो? आपको क्या लगता है? बताइए और अगर आपके भी सपने हो पैसो से बढ़ कर तो अपने अपनों के लिए लोन लेले से शर्माइए मर पैसाबसार.com देता है आपको बेस्ट इंट्रेस्ट में लोन बस अपना क्रेडिट स्कोर चेक करते रहना To know more about this, click on the link in the description below. And for the daily dose of entertainment, subscribe to rvcj!